Hello guys, design show YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अनुकूल कुमार और आज आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आया हूं जिसमें हम सीखने वाले हैं blur tool, sharpen tool और smudge tool के बारे में। सो गाइस, ये टूल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको समझना अगर आपको बोकी इफेक्ट देना है सो गाइस आप इस वीडियो को जरूर कंप्लीटली देखें। सो गाइस, वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है और अगर आपने पुरानी वीडियोज नहीं देखी है तो वो ऊपर आई बटन हाईलाइट हो रहा है, वहां से अगर आप देख सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को कर ले सब्सक्राइब, बेल आइकन को दबा दें ताकि मैं जो लेटेस्ट वीडियो के अपडेट है वो आपको मिलते रहें। तो गाइस, आज का जो टूल है वो है blur tool. यहाँ पर आप देख सकते हैं blur tool पर मैं गया और आपके पास वही फिर से जो ब्रश ऊपर जो आप देख पाओगे यहाँ पर ब्रश का जो साइज है, आप इन सब के बारे में पहले से वाकिफ हैं, इनके बारे में जितने भी यहाँ पर ऑप्शंस आप देख पा रहे हैं। सो ब्रश का साइज जैसे मैंने बताया था, पी जो आपको बटन दिख रहा है उसके जो साथ में जो ब्रैकेट है वहां से आप चूज कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं इसके ऊपर चलाता हूं इसको तो आप कहोगे गाइस यहाँ पर मेरे को इम्पैक्ट कम देखने को मिल रहा है। जैसे ये था, मतलब कुछ फर्क तो पड़ा है यहाँ पर। आप देखो कि ये गर्ल जो है ये यहाँ से थोड़ी सी डल हो गई है और ये मैं ज्यादा हाईलाइट हो रहा है। बट जैसे कि मैं आपको हर बार कहता हूँ, आपको कभी भी काम करना है तो एक न्यू लेयर में करना है। यहाँ पर मैं एक न्यू लेयर लेता हूँ और इसको, इस गर्ल को मैंने यहाँ पर Blur इफेक्ट में डाल दिया। सो आप देखोगे गाइस यहाँ पर जो इसमें इम्पैक्ट आया वो क्या आया। सो मैं आपको अभी लेयर ऑन करके दिखाऊंगा, ये थोड़ा सा टाइम ले सकता है। सो यस, यहाँ पर मैंने लेयर को ऑफ किया और आप देख सकते हो जो भी आपने सेलेक्ट किया वो इतना पोर्शन ये Blur कर दिया है। सो फिलहाल आपको यहाँ पर ज्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा। सो उसके लिए आप यहाँ पर कुछ एक और नया सीखोगे, वो क्या है। सो इमेज पर मैं जाऊंगा और सबसे पहले इसके पिक्सल को मैं छोटा करूंगा, क्योंकि गाइस यहाँ पर जो इमेज का पिक्सल है, जैसा कि आप यहाँ पर ऊपर रीड कर सकते हो फाइल के अंदर @25.5% अभी जूम है इसके अंदर, एंड इसका ओरिजिनल पिक्सल यानी कि 15.8% अभी है और इसमें यानी कि बहुत ही ज्यादा हाई डिफाइन है। अगर मैं इसको जूम करता हूं तो मैं बहुत ही अंदर तक कर सकता हूं। सो इस वजह से आपकी Blur अच्छे से नहीं हो पाती क्योंकि इसके पिक्सल्स ज्यादा हैं। सो पिक्सल्स को लो करने के लिए आपको क्या करना होगा, इमेज के अंदर जाएंगे और यहाँ पर आप इमेज साइज का ऑप्शन देख पाते हैं। सो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं बाय डिफॉल्ट जो डायमेंशन है इमेज का वो दिख रहा है और कुछ इस फाइल का साइज वो आपको देखने को मिलता है। फिलहाल मैं यहाँ पर इसको कम कर देता हूँ। यहाँ पर आपको एक छोटा सा प्रीव्यू भी दिखा देता है। इसको मैं हिट ओके करूंगा और आपकी इमेज आ जाएगी यहाँ पर। यहाँ पर मैं इसको जूम करूंगा, ब्रश साइज को थोड़ा सा छोटा करता हूं और अब देखना गाइस मैं एक बार चला रहा हूं और देखिए कितनी जल्दी यहाँ पर ये इसको कर देता है, है ना। सो यहाँ पर आप गेस कर पा रहे होंगे मैंने यहाँ पर सिर्फ इमेज को ट्रांसफॉर्म करके कैसे तुरंत मैंने बोके को चेंज किया। सो यहाँ पर अब मैं फटाफट से इसको कर देता हूँ जिससे कि ये थोड़ा सा Blur लगे। और आप अपने ब्रश के साइज को अपने यूज के अकॉर्डिंग जरूर चलाना, जैसे कि मैं आपको बार बार बोलते रहता हूँ। और जो भी ये माइनर चेंजेस है वो भी हम करेंगे, जस्ट कि जो हमारा पहले हैवी होता है उसको हम लोग कर देंगे। तो आप देख सकते हो गाइस ये कितना मतलब कि आसान तरीके से आप यहाँ पर कर रहे हो। और इवन आप जितने बार चलाओगे उतना ज्यादा गाइस यहाँ पर ये Blur होते रहेगा। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने पहले से कितना ज्यादा यहाँ पर चलाया तो यहाँ पर ज्यादा हो रहा है। अब अंदर वाले को करना है, मैं ब्रश के साइज को छोटा करता हूँ यहाँ पर। यस, बहुत ईजी है गाइज, आप इसको यूज कर सकते हो और बहुत इंटरेस्टिंग भी है। एंड जो भी मिस्टेक्स हो रही है माइनर सी, हम इसको भी अभी समझ लेंगे कैसे इसको करना है। तो यहाँ पर भी हम इसको जूम करेंगे, साइज को छोटा। यस, सो यहाँ पर जैसा चाहे आप कर सकते हैं, बस मेरा काम था टॉपिक को क्लियर कराना है। यहाँ पर आप देख सकते हो हो गया है। जो बाकी माइनर है आप यहाँ पर, क्योंकि आप लेयर पे काम कर रहे हो, यहाँ से आप सेलेक्ट कीजिए और डायरेक्टली यहाँ पर आप इसको कर सकते हैं एडिटिंग, मतलब कि अपना इरेजर लें और यहाँ से जो भी आप चाहते हैं यहाँ से हटाना वो यहाँ पर डायरेक्टली सेलेक्ट करें और आपका हट जाएगा। और जब आप फाइनली देखेंगे इसको, सो आपको यहाँ पर इम्पैक्ट बोके इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छा है। जो बाकी माइनर है आप जैसे यहाँ पर हो गया है, सो आप इसको यूज कर सकते हैं, मतलब वापस से बोके कर सकते हैं। सो यस, यहाँ पर इसको आप ऐसे कर सकते हैं। सो गाइस यही है कुल ले दे के आपको समझ में आया होगा। बाकी इसके अंदर स्ट्रेंथ है आपकी, बाय डिफॉल्ट आपको 50 स्ट्रेंथ मिलती है, जितना ज्यादा आप रखेंगे उतना ज्यादा आपको स्ट्रेंथ देखने को मिलेगा। एंड एक और यहाँ पर आगे टूल जो है वो है शार्पन। तो शार्पन क्या करता है एक्चुअल में बहुत माइनर है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, ये बहुत ही माइनर है, मतलब एग्जैक्टली अगर मैं आपको बताऊं तो इसको मैं एक बार रिवर्ट कर देता हूं पूरे इमेज को। अब ये ओरिजिनल पिक्सल पे आ गए। रिवर्ट के बारे में आपको मैंने बताया था। मान लीजिए कि ये लेडी है और यहाँ पर अगर मैं इसके फेस पर चला रहा हूँ तो आप देख सकते हो ये फेस को आप किस तरह से ज्यादा शार्प कर पा रहे हो, लेकिन जरूरत से ज्यादा आप चला दोगे तो गाइस ये बहुत ही बेकार लगता है देखने में। लाइक यहाँ पर अगर मैं इसको आप चला रहे हो तो आप देख सकते हो कितना ये बेकार सा एक ज़ॉम्बी टाइप का एक लुक आपको देखने को मिलता है। सो आप इसको ऐसे यूज ना करें। सो यहाँ पर मैं इसको वापस से रिवर्ट करता हूँ। ये करेगा कैसे काम, जैसे मान लो आपको हाईलाइट करना है किसी भी चीज को, लाइक यहाँ पर इनको, जैसे यहाँ पर जो इनके स्पॉट्स है नोज के वो मैंने थोड़ा सा हाईलाइट किए हैं, यहाँ पर इनके मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ। सो आप देख पाओगे गाइस ये कैसे हाईलाइट हो रहा है, मतलब पहले से ज्यादा। यहाँ पर एक न्यू लेयर लेते हैं, इन भाई साहब के फेस पर हम कुछ करते हैं, इनके जो चार्मिंग है यहाँ पर मैंने इसको हाईलाइट किया। सो आप जितना बार चलाएंगे उतना ज्यादा आपको इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। यस, यहाँ पर पहले हाईलाइट नहीं था और यहाँ पर अब आप देखोगे आपको हाईलाइट देखने को मिलेगा। बट यहाँ पर एक ऑप्शन सैंपल और लेयर के ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा, तब आप इसके ऊपर यूज कर पाएंगे। सो यहाँ पर मैं इसको चला रहा हूँ, बहुत ऑकवर्ड सा लग रहा है। सो यस, यहाँ पर थोड़ा सा हाईलाइट, यस that's it. अब यहाँ पर आप देखोगे गाइस पहले से ज्यादा वो पोर्शन आपकी हाईलाइट हो रही है। सो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं यूज। उसके बाद यहाँ पर आपके पास स्मज है। स्मज के लिए मैं यहाँ पर एक न्यू फाइल को ओपन करूंगा, कंट्रोल एन, एंड यहाँ पर हम कोई भी एक फाइल को ले लेते हैं, एक टेम्पलेट, एंड इसके अंदर हम एक कलर को कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर दो कलर को ले रहा हूँ। साइज को मैं इंक्रीज कर देता हूँ ब्रश के। सो यहाँ पर मैंने कलर लिया एंड थोड़ा सा इसी के पैरेलली मैंने फेड। सो आप देख सकते हो यहाँ पर दोनों के अंदर कितना ज्यादा डिफरेंस है। यहाँ पर ये वाला जो टूल है गाइस बहुत पहले यूज हुआ करता था, लेकिन आजकल जो है काफी सारे टूल हैं। आप जैसे जैसे हम लोग एडवांस जाते जाएंगे हमें और भी कुछ नया नया सीखने को मिलता रहेगा। सो फिलहाल मेरा काम है इसको बताना, सो मैं इसको जरूर बता दूंगा आपको कि ये वर्क करता कैसे। सो सैंपल ऑल लेयर के ऊपर मैं कर दूंगा यहाँ पर add, that's it and yes. So आप देख सकते हो किस तरह से ये स्मज कर रहा है, मतलब आपको ऊपर नीचे या जैसा चाहे आप इसको कर सकते हैं स्मज। यहाँ से दो कलर को आप बीच में मिक्सअप करना या कुछ भी ऐसा चाहते हैं तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। सो गाइस इस वीडियो में इतना काफी, अगली वीडियो में और टूल्स को हम अच्छे से डिटेल में जानेंगे। So thank you for watching this video, please like, share, comment and subscribe my channel.